जय हिंद, नमस्कार दोस्तों, मैं विराट चौधरी, स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल फौजी मैथ अकेडमी में। दोस्तों आज का ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो, क्योंकि बहुत सारे बच्चे मेरे से पूछते रहते हैं कि सर ssc gd की नोटिफिकेशन कब आएगी या rpf Constable की नोटिफिकेशन कब आएगी। दोस्तों जैसा कि आपको यहाँ तक तो पता है कि जो ssc gd की जो नोटिफिकेशन है वो 25 मार्च को आने वाली थी। कब आने वाली थी? 25 मार्च 2021 को ही आने वाली थी, ठीक है। ये एसएससी की तरफ से अपडेट थी। उसके बाद में मई के फर्स्ट वीक में, उसके बाद में फिर से ये डिले हो गई और इस पर एक बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क लग गया कि अब ये वैकेंसी कब आएगी। और बहुत सारे बच्चों का ये टेंशन भी है कि सर ये वैकेंसी आएगी कब और उनकी एज का क्या होगा। तो दोस्तों पहले तो मैं बता दूं, जिन बच्चों की एज 25 मार्च के बाद में, 25 मार्च के बाद में अगर 25 मार्च के बाद में अगर कोई बच्चा ओवर एज हो रहा है तो उसको घबराने की, बिल्कुल भी चिंता करने की या टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, क्योंकि 25 मार्च के तो बाद में जितने भी बच्चे होंगे उनको एज में 100% छूट मिलेगी। कितना परसेंट? 100%। यानी कर सकते हैं या नहीं कर सकते वाली नहीं है, 101% है कि छूट मिलेगी मिलेगी। लेकिन अब यहाँ आता है कि जिन बच्चों की 25 मार्च से पहले ओवर एज हो गए और जिनको लग रहा था कि इस बार एसएससी कम से कम 6 माह या एक वर्ष की छूट देगा या 2 साल की छूट देगा, और बहुत सारे बच्चे पिछली वैकेंसी ये डिले होने के कारण भी ये चाहते थे कि वैकेंसी ssc gd की जो वैकेंसी इसमें कम से कम 2 वर्ष का age रिलेशन मिले। तो ये तो सरकार पे डिपेंड है कि ये एज रिलेशन दे या नहीं दे, लेकिन इसके लिए तो 100% बाधित हो जाएगी कि इसके लिए तो एज में रिलेशन देना ही पड़ेगा, ठीक है। क्योंकि जो वैकेंसी की जो नोटिफिकेशन थी वो 25 मार्च को थी, उसके बाद में मई के फर्स्ट वीक में थी और कोरोना के कारण वैकेंसी डिले हुई है। तो इस कंडीशन में तो 101% है कि एज का रिलेशन मिलेगा 25 मार्च के बाद में। लेकिन यहाँ पर एक चीज़ सवाल ये आता है, क्या ये जो 2 वर्ष वाली जो रिलेशन था एज का, क्या मिलेगा या नहीं मिलेगा? इसको लेकर काफ़ी बच्चे चिंतित है, क्योंकि जिन बच्चों की एज, मान लो अगर कोई जनरल कैटेगरी से बिलोंग करता है जो बच्चा, उसकी एज 23 साल से ऊपर हो गई 25 मार्च के मान लो 1 महीने पहले या 2 महीने पहले या 4 महीने पहले, वो काफ़ी चिंतित नजर आ रहा है, ठीक है। या कोई ओबीसी का है उसकी 26 से ज़्यादा हो गई, SC ST का 28 से ज़्यादा हो गई, तो इनको बहुत ज़्यादा टेंशन हो रही है कि सर अब हमारा क्या होगा। तो लाड दो एक उनके एक क्वेश्चन ये आता है कि सर हम तैयारी कैसे करें, हमारा मन नहीं लग रहा। तो दोस्तों उनके लिए मैं एक चीज़ और बता दूं साथ में आज, ताकि वो सभी इस बात का फोकस करें। देखो गवर्नमेंट की तरफ से अभी एज रिलेशन की तो ऑफिशियल तो कोई जानकारी है नहीं, लेकिन सभी ने आस लगाए बैठे हैं कि कम से कम इस बार 1 वर्ष की तो ssc gd छूट देगा ही देगा। सभी ने उम्मीद इसलिए लगा रखी क्योंकि जो ये वैकेंसी है वो 1 वर्ष डिले है, 1 वर्ष डिले, इसीलिए सभी ने आस लगाई है। बगैर फालतू किसी ने आस नहीं लगाई क्योंकि वैकेंसी 1 साल डिले, पिछली जो वैकेंसी थी वो काफ़ी टाइम ले चुकी है फाइनल मेरिट तक, ठीक है, इसीलिए। दूसरी एक चीज़, 25 मार्च के बाद तो एज बढ़ेगी बढ़ेगी, इसमें कोई शक नहीं। लेकिन अब एक कंडीशन रहती है कि बच्चे बोलते हैं कि सर अब हमारे 23 साल हो गई या 27 साल हो गई ओबीसी वाले, या किसी के 28 साल से ज़्यादा हो गई, तो हम तैयारी करें या नहीं करें, हमारा तो दिल ही नहीं लगता, ठीक है। ऐसा होता है, बिल्कुल ये बात सत्य है। लेकिन मैं आपको बता दूं, अगर आप तैयारी करते हो तो आपको फ़ायदा इसका किसमें मिलेगा।
RPF Constable में। आप सभी को पता है RPF Constable की 11,000 समथिंग कुछ पोस्ट की जो वैकेंसी थी उसको डिले होते हुए कम से कम एक वर्ष हो गया, ठीक है, और ये वैकेंसी भी कराई जाएगी। अब इसमें ऐसा बताया जा रहा है कि इसमें जो पोस्ट हैं लगभग 18,000 के समथिंग पोस्टें हो जाएगी। कितनी पोस्ट हो जाएगी? 18,000 के समथिंग। क्यों हो जाएगी? क्योंकि वैकेंसी एक वर्ष पहले जब रेलवे ने इसकी जानकारी दी थी उस समय 11,000 कुछ पोस्टें थी, लेकिन अभी उस बात को एक वर्ष नहीं 1.5 वर्ष से भी ज़्यादा समय हो गया, मतलब कम से कम 18 माह। तो 18 माह में जितने भी रिक्त पद हुए हैं उनके लगाते हुए आयास लगाया जा रहा है कि ये वैकेंसी 18,000 के समथिंग रहेगी, ठीक है। ये मैंने नहीं लगाया, ये जैसे न्यूज़ की नोटिफिकेशन है उनके हिसाब से या जो रेलवे की तरफ से कोई अपडेट आती है उसके हिसाब से आयास लगाया जा रहा है कि रेलवे में जो पदों की वैकेंसी खाली है, किसी न्यूज़ इंटरव्यू के दौरान जब वो बताते हैं उसकी है कि 18,000 पोस्ट की वैकेंसी हो जाएगी। तो लाडलो जिनकी age 23 साल हो गई उनको इधर एज में प्रॉफिट मिलेगा। आप सभी को पता है रेलवे में 18 से 25 साल है, ठीक है, 18 से 25 साल है। तो आपको अगर ssc gd की अगर आप अभी प्रेजेंट टाइम में तैयारी कर रहे हो तो आपको उसका फायदा rpf में मिल जाएगा। तो आपको निराश होने की तो कोई बात नहीं है, कोई टेंशन नहीं है, ठीक है, कि आपको कहीं ना कहीं तो उसका फ़ायदा मिल जाएगा। अगर आप जो चीज़ें पढ़ोगे उसका अगर फ़ायदा नहीं मिले तो बताओ, लेकिन आपको फ़ायदा उसका 100% मिलेगा, चाहे rpf में मिलो। उसके बाद में और जितने भी डिपार्टमेंट है, चाहे bsf, CRPF या और जैसे ऐसे कई डिपार्टमेंट है जिसमें ट्रेड की जो वैकेंसी होती है, ठीक है, ट्रेडमैन की जो वैकेंसी होती है, उसके अलावा जैसे क्लर्क, ये वैकेंसी होती है, इसमें एज की जो लिमिट होती है वो काफ़ी होती है, इसमें एज कुछ ज़्यादा एज वाले भी ले लिए जाते हैं, ठीक है, ट्रेड में तो बहुत ज़्यादा होती है। तो आप इन वैकेंसियों में भी तो फॉर्म अप्लाई कर सकते हो। तो कुल मिला के है कि आपको पढ़ने पे फोकस करना है, ना कि इन चीज़ों में कि आपका फ़ायदा होगा या नुकसान होगा, इन चीज़ों में ज़्यादा नहीं फंसना लाड लो। इसीलिए आपको इस बात पे पक्का 100% कंफर्म कर लेना है कि अगर आप अभी तैयारी करते हो लाड लो, अगर अभी तैयारी कर रहे हो तो वो आपके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद है। साथ ही अगर दोस्तों आप ssc gd की तैयारी कर रहे हैं तो अगर आपने अभी तक commando academy का ऐप इंस्टॉल नहीं किया है प्ले स्टोर से, तो प्ले स्टोर पे जाइए और इंस्टॉल कर लीजिए जल्दी, क्योंकि यहाँ पर एक बहुत बड़ा मॉक टेस्ट होने वाला है आने वाले 2 या 3 वीक में, ठीक है, 3 वीक में यहाँ पर बहुत बड़ा मॉक टेस्ट होने वाला है जिसमें काफ़ी बड़ा प्राइज रखा गया है। अगर आपने अभी तक नहीं किया है डाउनलोड ऐप तो डाउनलोड कर लीजिए लाडलो। जय हिंद, जय भारत।